गुद मॉनिंग फ्रेंट्स तो आज नेक्स टेंगे संडे भी है आज तो कल हम लोग आके पहुंचे थे यहां पर एक देड़ बज़े पहुंचे थे और लॉंच बगरा करके साम में तो बैथे बीच बगरा घुनिके आगे अगे और अभी मॉनिंग नौ बजने जा रहा है एक सित्की हुआ है साई साई कर सोई है और उसको कल रात एक दड़ बज़े भी भूमिटिंग बहुत हुआ पता नहीं बच्चे लोग इंडाजेशन सायद हो गया तो खाना पिना इतर हो दर हो जाता है तो हम लोग यहां से दस बज़े करीम निकलेंगे और सर लोग साइब जाएंगे फीश वगेरा लाने के लिए खान पर हम लोग को नहीं जाएंगे सोच रहे तो चलिए मेरे सब वीडियो में बने रहे आगे हम लोग रहा जाते हैं क्या करते हैं तो मैं आपको अप्डेक्ट करती है वाई रेकफास्ट हो जाने के बाद देख सकते हैं यहां पर सब कोई आ गए हैं स्विमिंग पूल में मजा करने के लिए सब बच्चे और सब जेंट्स लोग स्विमिंग पूल में नहा रहे थे और साइशा को दीखे बिलकूल पानी के अंदर नहीं जा रही है उसको डर लग रह से डाल के वह खेल रही है और यहां पर देख सकते हैं एक सब पकड़ लिए पानी में लेने के लिए बहुत रोई तो फिर उसको छोड़ दी वह खाली यहीं पर बैठके बच्चे लोगों के साथ खेली मजा की चाहती है नीचे जाने के लिए फिर भी वह उपर आ जाती थी बहुत डरती थी और यहां पर देखिए मैं पूरा रेड़ी हो चुकी हूँ आज के लिए और यहां पर हम लोग गाड़ी में बैठ गए हैं मंदर मनी जाने के लिए और लोग सब स्विमिंग पूल में नहार ने लगे तो इसलिए हम लोग और बीच नहीं घूम पाए तो चलते हैं मंदर मोनी में घूमते हैं आते ही यहां पर देख सकते हैं यहां पर टेंपल है लेखे कितना सुन्दर देख रहा है यह मंदीर काली मा का मंदीर है तो अब हम लोग अंदर अंदर जारे हैं बीच के पास सब आगे चले गए है मैं पीचे बीचे जा रहे हूं यहां साइसा अपने पापा के साथ ज़से आगे तो अंदर चलते हैं थुड़ा यहई से घूम खाते χाएं के चले जाएंगे लांज करके विपास में अही था मं सब साइड साइड में बीच के किनार में दुकान बजर सब रहता है बच लोगों के लिए टॉइस वाटर अक्टिविटीज बगरा बच लोगी सेंड में खेलने के लिए सेंड टॉइस अपर सब है देख सकते हैं सब जगह वही सैम है आणी नहीं बहुत है यहां पर देख सकते हैं कि इस तरह हमारा पूरी में जितना दुकान बजर में अभी सकती है बीच के अंड़ा मन भी गए थे वहां पर भी उतना दुकान बजर नहीं था यहां पर भी नहीं है कहीं पर भी में आज तक नहीं देखी कितना पूरी में है यहां पर देख सकते हैं यह एक क्या है इसमें पानी सायद फांटेन है लेकिन अभी फांटेन में पानी नहीं है यहां पर अंदर में फीश भी है गिर जाओगी देख सकते हैं कितना ब्यूटिफुल सा बीच है और सब कोई बोल रहेते हैं मंदल मौनी बीच महुत अच्छा है मुझे भी पर्सनाली मंदल मौनी बीच बहुत अच्छा लगा और निट अन क्लेण भी था बहुत भी ब्यूटिफुल सा देख सकते हैं आप भी उसका व्यूज़ देख सकते हैं नीट अन क्लेण भी है और बहुत भी अच्छा बीच है यह नया हुआ है मंदल मानी बीच to this तो यह देख सकते हैं कुछ इस टाइब का मंदरमनी बीच है यहां पर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहां का मिट्टी यह बहुत हाड है गारी बगेरा भी सब इसमें जा सकता है बहुत खाड लग रहा है गिलगलवना नहीं है देख सकते हैं इस कुछ इस टाइब का भी हुए है यह है मंदरमनी बीच वहां पर साइसा गाड़ी में घूम रही है दीगा में पच्छास करके हैं यहां पर सो रुप्या गारी में दोर यहां पर देख सकते हैं पाने में पास में जाके आपको दिखाते हूं अभी अपका आप पासो अपका हुए यहां आपको ऑड़ाराutral को कि अभी हम लोग आ गये हैं और यहां पर देख सकते हैं हम लोग लांच करने के लिए रुके हैं और यहां पर होटेल के फॉंट में एक बोर्ट जैसा बना गया था तो बच्चे लोग उसके उपर चड़ के सब फोटो वगरा ले रहे थे और होटेल का नाम दपीके पेलेस है तो यहां पर आभी हम लोग लांच करेंगे तो तो फाइनली हम लोग का बहुत टाइम वेट करने के बाद खाना आ गया तो जली जली खाना खा लेते हैं और फिर निकलेंगे पहुंचते-पहुंचते भी बहुत लेट हो जाएगा देख सकते हैं पूरा रात हो गया है पूरा अंधेरा हो गया है आज के लिए इतना ही और आप लोगों को मंदर मनी का ब्लॉग कैसा लगा क्या मुझे कोमेंट में बताइएगा और मेरे चैनल में जोड़ी कोई नया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा वीडियो को एक लाइट करने के लिए भूलेगा मत रहती हूं नमस जै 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 करनाठ बाइ लॉट्स अफ लॉव टेक क्यार लव यू झाल झाल